मैंने chapter two fractions and decimals के सभी concepts और Important questions को एक सिंगल पेज के अंदर डालकर ये One Page Notes रेडी किया है। तो अगर आप डोरेमोन के पास जाकर ब्रेड वाला गैजेट ले और उसे इस One Page Notes के ऊपर लगा कर खा ले तो आपको Fractions and Decimals के टेस्ट में फुल मार्क्स आने वाले हैं। मैं मजाक कर रहा था। तो चलिए जान लेते हैं कि फ्रैक्शन क्या होता है। A fraction represents a part of a whole. Fraction किसी भी एक होल ऑब्जेक्ट के पार्ट को रिप्रेजेंट करता है। फ्रैक्शन के अंदर दो नंबर्स होते हैं, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर, और नंबर्स को ये डिवीजन साइन से सेपरेट किया जाता है। तो यहाँ पर हमें एक एग्जांपल दिया गया है। इस एग्जांपल के अंदर पिज्जा को चार इक्वल हिस्सों में बांटा गया है। यहाँ पर डिनोमिनेटर हमें बताता है कि हमने होल ऑब्जेक्ट को कितने पार्ट्स में कट किया और न्यूमरेटर हमें बताता है कि हम कितने पार्ट्स को कंसिडर कर रहे हैं। तो यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर मैंने पिज्जा को चार इक्वल पीस में बांट रखा है, तो इसका मतलब यहाँ पर डिनोमिनेटर फोर आने वाला है। यहाँ पर चार पीस में से मैं एक पीस को कंसिडर करूंगा तो हमारा फ्रैक्शन आ जाएगा वन बाई फोर। उसी तरीके से अगर मैं दो पार्ट्स को कंसिडर करूंगा तो मेरा फ्रैक्शन आ जाएगा टू बाई फोर। इसको आप कैंसिल करके लिख सकते हैं वन बाई टू। चलिए टाइप्स ऑफ फ्रैक्शन देख लेते हैं। फ्रैक्शन के टोटल चार टाइप्स है। फर्स्ट है प्रॉपर फ्रैक्शन। प्रॉपर फ्रैक्शन में न्यूमरेटर कम होता है डिनोमिनेटर से। जैसे कि आप एग्जांपल में हमें दिया गया थ्री बाई फोर, तो यहाँ पर न्यूमरेटर कम है डिनोमिनेटर से। उसी तरीके से इम्प्रॉपर फ्रैक्शन ऐसा फ्रैक्शन है जिसमें न्यूमरेटर ज्यादा या इक्वल होता है डिनोमिनेटर के। जैसे कि आप एग्जांपल हमें दिया गया सेवन बाई फाइव, इसमें न्यूमरेटर ज्यादा है डिनोमिनेटर से। और नेक्स्ट एग्जांपल में हमें दिया गया थ्री बाई थ्री, इसमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों इक्वल है। थ्री बाई थ्री को हम लोग कैंसिल करके लिख सकते हैं वन बाई वन, जो कि इक्वल टू होता है वन के। नेक्स्ट है मिक्स फ्रैक्शन। मिक्स फ्रैक्शन के अंदर एक होल नंबर को कंबाइन किया जाता है प्रॉपर फ्रैक्शन से। जैसे कि आप एग्जांपल में हमें दिया गया one and half, three three by four. हमारा लास्ट टाइप ऑफ फ्रैक्शन है इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस। अगर दो डिफरेंट फ्रैक्शंस सेम वैल्यू को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो हम उन फ्रैक्शंस को कहते हैं इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस। जैसे आप एग्जांपल में हमें दिया गया टू बाई फोर और one by two. Two by four को हम लोग कैंसिल करके लोएस्ट फॉर्म में लिख सकते हैं वन बाई टू। तो यहाँ पर टू बाई फोर और वन बाई टू दोनों भी सेम वैल्यू वन बाई टू को ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो इसलिए ये दो फ्रैक्शन हो जाएगी इक्विवेलेंट फ्रैक्शन। नेक्स्ट हम देखेंगे कि हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को मिक्स फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करते हैं। यहाँ पर हमें एक इम्प्रॉपर फ्रैक्शन सेवन बाई फाइव दिया गया है, तो इस इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए मैं सेवन को फाइव से डिवाइड कर दूंगा। तो यहाँ पर सेवन अंदर आ जाएगा, फाइव बाहर, फाइव वन हो जाएगा फाइव और सब्ट्रैक्ट करने के बाद हमें मिलेगा टू। तो यहाँ पर मिक्स फ्रैक्शन आ जाएगा वन टू बाई फाइव। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है वन टू बाई फाइव। इसी तरीके से हम देखिए कि हम मिक्स फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करते हैं। यहाँ पर हमें एक मिक्स फ्रैक्शन थ्री थ्री बाई फोर दिया गया है, तो उसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए मैं होल नंबर को डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मुझे मिलेगा ट्वेल्व। तो ट्वेल्व के अंदर मैं ऐड कर दूंगा न्यूमरेटर को जो कि था थ्री, और फिर मैं डिनोमिनेटर को एज इट इज लिख दूंगा। तो यहाँ पर हमारे पास इम्प्रॉपर फ्रैक्शन आ चुका है फिफ्टीन बाई फोर। यहाँ पर नेक्स्ट हम देखिए कि हम फ्रैक्शन को ऐड या सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं। किसी भी दो फ्रैक्शन को अगर हमें ऐड या सब्ट्रैक्ट करना है तो उनकी डिनोमिनेटर इक्वल होना जरूरी है। तो यहाँ पर हमें थ्री बाई फोर और वन बाई फोर को ऐड करना है, तो इनके डिनोमिनेटर ऑलरेडी इक्वल है, तो इसलिए यहाँ पर हम डिनोमिनेटर को कॉमन लिख सकते हैं और न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर हमारे पास फोर बाई फोर आ जाएगा जिसे हम लिख सकते हैं वन। यहाँ पर सेकंड एग्जाम्पल के अंदर दोनों फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर इक्वल नहीं है, तो इन दोनों फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर को इक्वल करने के लिए मैं फर्स्ट फ्रैक्शन के न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से फोर को मल्टीप्लाई कर दूंगा और सेकंड फ्रैक्शन के न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से थ्री को मल्टीप्लाई कर दूंगा। तो यहाँ पर हमारे पास डिनोमिनेटर कॉमन आ जाएगा ट्वेल्व और न्यूमरेटर में आ जाएगा एट प्लस नाइन। इसे सॉल्व करने पर हमें मिलेगा सेवनटीन बाई ट्वेल्व। नेक्स्ट हम देखेंगे कि हम फ्रैक्शन को मल्टीप्लाई कैसे करते हैं। इसमें दो पार्ट्स है, फर्स्ट पार्ट के अंदर हम फ्रैक्शन को दूसरे फ्रैक्शन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो फ्रैक्शन ले रखा है, इन दो फ्रैक्शन को हमें मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पर न्यूमरेटर न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई हो जाएगा और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर से, और हमें वैल्यू मिल जाएगी फोर्टीन बाई फिफ्टीन। नेक्स्ट हमें फ्रैक्शन को होल नंबर से मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पर मैंने फ्रैक्शन लिया थ्री बाई फोर और होल नंबर है थ्री। थ्री को मैं वन से डिवाइड करके लिख सकता हूँ, क्योंकि किसी भी नंबर को अगर हम लोग वन से डिवाइड करेंगे तो हमें सेम ही नंबर मिलता है। तो यहाँ पर अब होल नंबर फ्रैक्शन में कन्वर्ट हो चुका है, तो हम न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई कर देंगे और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से, तो हमें वैल्यू मिल जाएगी नाइन बाई फोर। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है ऑफ ऑपरेटर। इस टॉपिक के दो पार्ट्स है। इन पार्ट्स को जानने से पहले जान लेते हैं कि ये ऑफ ऑपरेटर क्या होता है। तो यहाँ पर मैंने राइट साइड के अंदर एक एग्जांपल लिया है। उस एग्जांपल के अंदर हमें half of two pizzas find out करना है। हमें पता है कि दो पिज्जा का आधा होता है एक पिज्जा, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं वन पिज्जा। तो इस सेम चीज को हम लोग मल्टीप्लीकेशन का यूज करके भी फाइंड आउट कर सकते हैं। अगर हम लोग हाफ इंटू टू लिखेंगे तो भी हमें वन ही मिलने वाला है। तो इसका मतलब हम ऑफ लिखे या मल्टीप्लिकेशन का साइन लिखे, दोनों एक ही बात है। तो चलिए फर्स्ट पार्ट देखते हैं। यहाँ पर हमें ऑफ ऑपरेटर का यूज करके होल नंबर का फ्रैक्शन फाइंड आउट करना है। फर्स्ट एग्जाम्पल के अंदर हमें half of sixteen find out करना है, तो इसे हम लिख सकते हैं हाफ इंटू सिक्सटीन, तो हमें कैलकुलेट करने पर आंसर मिल जाएगा एट। उसी तरीके से हाफ ऑफ थ्री को हम लिख सकते हैं हाफ इंटू थ्री, तो यहाँ पर वन इंटू थ्री इक्वल हो जाएगा थ्री के और डिनोमिनेटर में आ जाएगा टू। तो अगर हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे तो हमें मिलेगा वन वन बाई टू। उसी तरीके से सेकंड पार्ट के अंदर हम ऑफ ऑपरेटर का यूज करके एक फ्रैक्शन का फ्रैक्शन फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर एग्जांपल में हमें half of three by two find out करना है, तो इसे हम लिख सकते हैं half into three by two जो कि इक्वल हो जाएगा थ्री बाई फोर के। इसी तरीके से नेक्स्ट एग्जांपल में half of half equal हो जाएगा हाफ इंटू हाफ के, इसको सॉल्व करने पर हमें मिलेगा वन बाई फोर। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वैल्यू ऑफ प्रोडक्ट्स। इसके अंदर दो पार्ट्स है। चलिए फर्स्ट पार्ट देखते हैं। हमारा फर्स्ट पार्ट है product of two whole numbers. तो यहाँ पर मैंने दो होल नंबर्स लिया है थ्री और फोर। इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर मुझे प्रोडक्ट मिल रहा है ट्वेल्व। तो जो मुझे प्रोडक्ट मिल रहा है वो ये दोनों नंबर से बड़ा होने वाला है। ट्वेल्व थ्री से भी बड़ा है और ट्वेल्व फोर से भी बड़ा है। तो इसका मतलब हम लोग कह सकते हैं कि product of two whole numbers is greater than both the numbers. Next part में हम प्रोडक्ट ऑफ टू फ्रैक्शंस को चेक करेंगे। तो इसके अंदर तीन सब पार्ट्स है। फर्स्ट सब पार्ट के अंदर हमें product of two improper fraction को चेक करना है। तो अब हमने दो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन लिए है और उनको मल्टीप्लाई किया है, तो यहाँ पर भी जो मुझे प्रोडक्ट मिल रहा है वो ये दोनों फ्रैक्शन से बड़ा है। अगर आपको चेक करना है कि जो प्रोडक्ट आ रहा है वो इन दो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन से बड़ा है, तो अब आप इन दोनों फ्रैक्शन के डिनोमिनेटर को इक्वल कर सकते हैं। तो आपको दिखेगा कि प्रोडक्ट जो आ रहा है वो दोनों इम्प्रॉपर फ्रैक्शन से बड़ा है। नेक्स्ट पार्ट के अंदर दो प्रॉपर फ्रैक्शन को मल्टीप्लाई करने के बाद जो प्रोडक्ट आएगा वो छोटा होगा दोनों प्रॉपर फ्रैक्शन से। लास्ट पार्ट के अंदर हम एक प्रॉपर फ्रैक्शन लेंगे और एक इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, और उन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें एक प्रोडक्ट मिलेगा। ये जो प्रोडक्ट आएगा वो छोटा होगा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन से, लेकिन बड़ा होगा प्रॉपर फ्रैक्शन से। नेक्स्ट हम रेसिप्रोकल ऑफ फ्रैक्शन देख लेंगे। किसी भी फ्रैक्शन के रेसिप्रोकल के अंदर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर बन जाता है और डिनोमिनेटर न्यूमरेटर। तो यहाँ पर अगर हमें थ्री बाई फोर का रेसिप्रोकल फाइंड आउट करना है तो वो आ जाएगा फोर बाई थ्री, क्योंकि यहाँ पर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर बन चुका है और डिनोमिनेटर न्यूमरेटर। इसी तरीके से सेकंड पार्ट के अंदर हमें एक होल नंबर टू दिया है, उसका हमें रेसिप्रोकल फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें होल नंबर को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके लिखना होगा, तो इसलिए यहाँ पर मैंने होल नंबर को वन से डिवाइड करके रखा है। किसी भी नंबर को अगर हम लोग वन से डिवाइड करेंगे तो हमें सेम ही नंबर मिलता है, तो इसलिए यहाँ पर मैंने टू को वन से डिवाइड करके रखा है। तो यहाँ पर मुझे रेसिप्रोकल मिल जाएगा वन बाई टू। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है डिवीजन ऑफ फ्रैक्शंस। इसके अंदर तीन पार्ट्स है। चलिए फर्स्ट पार्ट देखते हैं। फर्स्ट पार्ट के अंदर हमें whole number divided by fraction find out करना है। तो यहाँ पर मैंने एक होल नंबर थ्री लिया है और एक फ्रैक्शन वन बाई टू लिया है। इस तरीके के एक्सप्रेशन को सॉल्व करने के लिए हमें चेक करना होता है कि सेकंड नंबर फ्रैक्शन है या नहीं। अगर सेकंड नंबर फ्रैक्शन नहीं है तो हमें उसे कन्वर्ट करना होता है फ्रैक्शन के अंदर। तो हमें उस फ्रैक्शन की जगह उसका रेसिप्रोकल रखना होता है और डिवीजन के साइन के बदले लिखना होता है मल्टीप्लीकेशन का साइन। तो यहाँ पर मैंने वन बाई टू के बदले उसका रेसिप्रोकल टू बाई वन लिख दिया है और डिवीजन के साइन के बदले लिख दिया है मल्टीप्लीकेशन का साइन। तो यहाँ पर सेकंड नंबर ऑलरेडी फ्रैक्शन है तो इसलिए मैं वन बाई टू के बदले लिख दूंगा उसका रेसिप्रोकल टू बाई वन और डिवीजन के साइन के बदले लिख दूंगा मल्टीप्लीकेशन का साइन। तो यहाँ पर अब थ्री टू हो जाएगा सिक्स, तो हमें वैल्यू मिल जाएगी सिक्स। उसी तरीके से नेक्स्ट पार्ट के अंदर हमें fraction divided by whole number find out करना है। तो यहाँ पर मैं three by four divide by six कर रहा हूँ। यहाँ पर सेकंड नंबर फ्रैक्शन नहीं है तो उसको फ्रैक्शन के अंदर कन्वर्ट करने के लिए मैं इस फ्रैक्शन को वन से डिवाइड किया हूँ। तो यहाँ पर अब मैं सिक्स बाई वन के बदले लिख दूंगा उसका रेसिप्रोकल वन बाई सिक्स और डिवीजन के साइन के बदले लिख दूंगा मल्टीप्लीकेशन का साइन। तो इसको सॉल्व करने के बाद मुझे वैल्यू मिल जाएगी वन बाई एट। उसी तरीके से लास्ट पार्ट के अंदर हमें fraction divide by fraction find out करना है। तो यहाँ पर भी मैं सेकंड नंबर के बदले उसका रेसिप्रोकल रख दूंगा और डिवीजन के साइन के बदले लिख दूंगा मल्टीप्लीकेशन का साइन। तो मुझे आंसर मिल जाएगा एट बाई फिफ्टीन। चलिए जान लेते हैं कि Decimals क्या होता है। डेसिमल नंबर ऐसा नंबर होता है जिसमें एक डेसिमल पॉइंट होता है जो कि किसी होल का फ्रैक्शन को रिप्रेजेंट करता है। जो डेसिमल पॉइंट के राइट साइड में नंबर होता है वो हमें फ्रैक्शनल पार्ट को बताता है और डेसिमल पॉइंट के जो लेफ्ट साइड में पार्ट होता है वो हमें होल पार्ट बताता है। जैसे कि आप एग्जांपल में हमें एक डेसिमल नंबर 1.5 दिया गया है, तो यहाँ पर वन रिप्रेजेंट कर रहा है होल पार्ट को और पॉइंट फाइव रिप्रेजेंट कर रहा है फ्रैक्शनल पार्ट को। यहाँ पर वन पॉइंट फाइव को हम लिख सकते हैं वन फिफ्टी बाई हंड्रेड। यहाँ पर फिफ्टी वन से फिफ्टी हो जाएगा, फिफ्टी टू हो जाएगा हंड्रेड, तो हमें मिक्स फ्रैक्शन मिल जाएगा वन वन बाई टू। तो वन पॉइंट फाइव को हम लोग मिक्स फ्रैक्शन के अंदर लिख सकते हैं वन वन बाई टू। तो यहाँ पर ये तो हमने ऊपर देख लिया है कि डेसिमल नंबर क्या होता है। नेक्स्ट हम देखेंगे कि हम डेसिमल नंबर्स को मल्टीप्लाई कैसे करते हैं। मल्टीप्लिकेशन ऑफ डेसिमल नंबर्स के अंदर तीन पार्ट्स है। फर्स्ट पार्ट के अंदर हमें डेसिमल नंबर्स को टेन, हंड्रेड और थाउजेंड जैसे नंबर से मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पर मैंने डेसिमल नंबर लिया है टू पॉइंट थ्री सिक्स सेवन। अगर मैं टू पॉइंट थ्री सिक्स सेवन को टेन से मल्टीप्लाई करूंगा तो डेसिमल पॉइंट एक डिजिट राइट में शिफ्ट हो जाएगा, तो मुझे मिलेगा ट्वेंटी थ्री पॉइंट सिक्स सेवन। उसी तरीके से अगर मैं ये डेसिमल नंबर को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करूंगा तो डेसिमल पॉइंट दो डिजिट राइट में शिफ्ट हो जाएगा और थाउजेंड से मल्टीप्लाई करने पर डेसिमल पॉइंट तीन डिजिट राइट में शिफ्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हम डेसिमल नंबर को होल नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ पर मैंने डेसिमल नंबर लिया है जीरो पॉइंट नाइन और होल नंबर है फोर। यहाँ पर जीरो पॉइंट नाइन को हम लिख सकते हैं नाइन बाई टेन। हमने ऊपर देखा था कि अगर हम किसी भी डेसिमल नंबर को टेन से मल्टीप्लाई करते हैं तो डेसिमल पॉइंट एक डिजिट राइट में शिफ्ट हो जाता है। उसी तरीके से अगर हम किसी भी नंबर को टेन से डिवाइड करते हैं तो डेसिमल पॉइंट एक डिजिट लेफ्ट में शिफ्ट हो जाता है। तो यहाँ पर जीरो पॉइंट नाइन को हम लिखे हैं नाइन बाई टेन, तो यहाँ पर नाइन फोर हो जाएगा थर्टी सिक्स और डिनोमिनेटर में आ जाएगा टेन एज इट इज। तो थर्टी सिक्स को टेन से डिवाइड करने के बाद डेसिमल पॉइंट एक डिजिट लेफ्ट में शिफ्ट हो जाएगा तो हमें मिल जाएगा थ्री पॉइंट सिक्स। लास्ट पार्ट के अंदर हम लोग डेसिमल नंबर को डेसिमल नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो यहाँ पर zero point two into zero point three करेंगे। यहाँ पर जीरो पॉइंट टू को हम लिख सकते हैं टू बाई टेन और जीरो पॉइंट थ्री को हम लिख सकते हैं थ्री बाई टेन। तो टू थ्री हो जाएगा सिक्स, टेन टेन हो जाएगा हंड्रेड। सिक्स के पहले मैंने कुछ एक्स्ट्रा जीरोस रखे तो यहाँ पर सिक्स को हंड्रेड से डिवाइड करने के बाद डेसिमल पॉइंट दो डिजिट लेफ्ट में शिफ्ट हो जाएगा तो हमें मिल जाएगा जीरो पॉइंट जीरो सिक्स। नेक्स्ट हम देखेंगे डिवीजन ऑफ डेसिमल नंबर्स। हमने ऊपर देखा था कि अगर हम किसी भी नंबर को टेन से डिवाइड करते हैं तो डेसिमल पॉइंट एक डिजिट लेफ्ट में शिफ्ट हो जाता है। तो उसी तरीके से यहाँ पर भी थ्री पॉइंट सिक्स को टेन से डिवाइड करने के बाद हमें मिलेगा जीरो पॉइंट थ्री सिक्स। उसी तरीके से थ्री पॉइंट सिक्स को हंड्रेड से डिवाइड करने के बाद डेसिमल पॉइंट दो डिजिट लेफ्ट में शिफ्ट हो जाएगा और थाउजेंड से डिवाइड करने के बाद डेसिमल पॉइंट तीन डिजिट लेफ्ट में शिफ्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पार्ट के अंदर हमें decimal number divided by whole number करना है। तो यहाँ पर मैंने डेसिमल नंबर लिया है थ्री पॉइंट सिक्स और होल नंबर लिया है फोर। थ्री पॉइंट सिक्स को हम लोग लिख सकते हैं थर्टी सिक्स बाई टेन और यहाँ पर फोर को हम लोग लिख सकते हैं फोर बाई वन। यहाँ पर हम सेकंड फ्रैक्शन की जगह उसका रेसिप्रोकल रख देंगे और डिवीजन के साइन के बदले लिख देंगे मल्टीप्लिकेशन का साइन। तो इसको सॉल्व करने के बाद हमें आंसर मिलेगा जीरो पॉइंट नाइन। उसी तरीके से लास्ट पार्ट के अंदर हम decimal number divide by decimal number करेंगे। तो यहाँ पर ट्वेल्व पॉइंट फाइव को हम लिख सकते हैं वन ट्वेंटी फाइव बाई टेन और टू पॉइंट फाइव को हम लिख सकते हैं ट्वेंटी फाइव बाई टेन। तो इसको भी उसी तरीके से सॉल्व करने के बाद हमें आंसर मिलेगा फाइव। तो चलिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देख लेते हैं। यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर हमें थ्री टू बाई फाइव को फोर बाई सेवन से मल्टीप्लाई करना है। यहाँ पर सबसे पहले मैंने मिक्स फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दिया है। यहाँ पर न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करने के बाद और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करने के बाद मुझे आंसर मिला है sixty eight by thirty five. Next part के अंदर हमें four by nine divided by two by three find out करना है। तो यहाँ पर टू बाई थ्री के बदले मैं लिख दूंगा इसका रेसिप्रोकल और डिवीजन के साइन के बदले लिख दूंगा मल्टीप्लिकेशन का साइन। तो सॉल्व करने के बाद मुझे मिलेगा answer two by three. Next part के अंदर यहाँ पर मैं टू पॉइंट फाइव के बदले लिखा हूँ ट्वेंटी फाइव बाई टेन और जीरो पॉइंट थ्री के बदले लिखा हूँ थ्री बाई टेन। यहाँ पर ट्वेंटी फाइव इंटू थ्री इक्वल हो जाएगा सेवेंटी फाइव के और टेन टेन हो जाएगा हंड्रेड। सेवेंटी फाइव को हंड्रेड से डिवाइड करने के बाद डेसिमल पॉइंट दो डिजिट लेफ्ट में शिफ्ट हो जाएगा तो हमें आंसर मिलेगा zero point seven five. Next question के अंदर हमें रेसिप्रोकल फाइंड आउट करना है थ्री बाई सेवन का, तो थ्री बाई सेवन का रेसिप्रोकल आ जाएगा seven by three. Next question के अंदर यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स पॉइंट थ्री को थाउजेंड से डिवाइड करने के बाद डेसिमल पॉइंट तीन डिजिट लेफ्ट में शिफ्ट हो जाएगा तो हमें आंसर मिलेगा zero point zero two six three. Next question के अंदर यहाँ पर जीरो पॉइंट फाइव को मैंने लिखा हूँ फाइव बाई टेन और जीरो पॉइंट टू फाइव को लिखा हूँ ट्वेंटी फाइव बाई हंड्रेड। तो यहाँ पर भी हम सेकंड नंबर का रेसिप्रोकल कर देंगे और डिवीजन के साइन के बदले लिख देंगे मल्टीप्लिकेशन का साइन। सॉल्व करने के बाद हमें आंसर मिलेगा टू। लास्ट में हम एक रियल लाइफ एप्लीकेशन क्वेश्चन देख लेंगे। इस क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि विद्या और प्रताप एक पिकनिक के लिए गए थे। उनकी माँ ने उन्हें एक पानी का बॉटल दिया था जिसमें पांच लीटर पानी था। उसमें से विद्या ने कंज्यूम किया था टू बाय फाइव पार्ट और बचा हुआ पानी प्रताप ने कंज्यूम किया था। हमें फाइंड आउट करना है कि कितना फ्रैक्शन ऑफ वाटर प्रताप ने पिया था। यहाँ पर बॉटल के अंदर पांच लीटर पानी था। यहाँ पर अगर हम फाइव लीटर्स को पांच इक्वल हिस्सों में बांट लेंगे तो हर पार्ट के अंदर एक लीटर आने वाला है। तो यहाँ पर हमने टोटल पांच हिस्सों में बांटा तो इसलिए डिनोमिनेटर में आने वाला है फाइव। यहाँ पर हम एक पार्ट को कंसिडर कर रहे हैं तो इसलिए न्यूमरेटर में आ जाएगा वन। तो यहाँ पर टोटल क्वांटिटी ऑफ वाटर आ जाएगा फाइव बाई फाइव। उसमें से विद्या ने कंज्यूम किया था टू बाई फाइव, तो five by five minus two by five करने पर हमें मिलेगा कि कितना फ्रैक्शन ऑफ पानी प्रताप ने पिया था। यहाँ पर डिनोमिनेटर कॉमन आ जाएगा फाइव, न्यूमरेटर के अंदर फाइव माइनस टू करने पर हमें मिलेगा थ्री और डिनोमिनेटर में आ जाएगा फाइव। तो इतना फ्रैक्शन ऑफ पानी प्रताप ने पिया था। इसी के साथ हमारा Chapter 2 का One Page Notes कंप्लीट हो चुका है। इस चैप्टर की One Page Notes आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आपको Chapter 3 का One Page Notes देखना है तो आप इस वाले वीडियो में क्लिक कर सकते हो। अगर आपको One Page Notes की प्लेलिस्ट चाहिए तो आप इस वाले प्लेलिस्ट में क्लिक कर सकते हो। अगर आपको इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ भी डाउट्स है तो आप नीचे दिए गए टेलीग्राम चैनल्स में ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपको Class 7 इंग्लिश की समरीज चाहिए तो आप इस वाले प्लेलिस्ट में क्लिक कर सकते हो।